चंद्रियान 2 मिशन अंत्रिक्ष की दुनिया में भारत के लिए एक एतिहासित मिशन है इस मिशन का मकसद चंद्रमा के प्रती, जानकारी जुटाना और ऐसी खोज करना है जिससे कि भारत के साथ साथ पूरी मानवता को फाइदा हो चंद्रियान 2 मिशन की एहमियत इसलिए भी खास हो जाती है क्योंकि ये पहला भारती अभ्यान है जो स्वदेशी तकनीक से चंद्रमा की सतह पर उतारा जाएगा इस मिशन की सफलता से ये साथ हो जाएगा कि हमारे वैग्यानिक किसी के मोहताज नहीं है इतिहास रचने के नस्दीक भारत चंद्रियान 2 अभ्यान का महत्व चंद्रियान 2 चंद्रमा के दक्षणी ध्रूव शेत्र में उत्रेगा जहां अब तक कोई देश नहीं पहुचा है दूसरे देशों के ज्यादा तर्मिशन भूमध चंद्ररेखा के आसपास गए हैं जहां चंद्रमा के दक्षणी ध्रूव की तुलना में जमीन सपाट है माना ये जुरह है कि चंदर्मा का डक्षणी द्रूब चंदर्मा के दूसरे हिस्सों के मुकाबले ज्यादा चायादार है ऐसे में वहाँ पानी होनी की संभावना ज्यादा है वहाँ पानी का होना भविश्य में इंसान की मौजूदगी के लिए फाइदेमंद हो सकता है अगर चंद्रमा पर पानी मिलता है तो ये भारत के लिए बड़ी उपलब्धी होगी चंद्रयान टू मिशन के दौरान चंद्रमा की सतह में मौजूद तक्वों का अध्यन कर ये पता लगाना कि उसके चटान और मिट्टी किन तक्वों से बने हैं मिशन के तहट उनमें मौजूद मैगनीशियम, कैल्शियम और लोहे जैसे खनिच को खोजने का प्रयास करना बेहद खास है चंद्रयान टू मिशन के तहट मौजूद खाईयों और चोटियों की संरशना का अध्यन कर चंद्रमा की सतह का घनत्व और उसमें होने वाले परिवर्तन का अध्यन करना इस मिशन का मुख्य उद्देश है चंद्रयान टू का मुख्य उद्देश चंद्रमा के सतह की 3D तस्वीरे लेना भी है ग्रीन एनर्जी की खोच को देखते हुए भारत का मिशन चंद्रयान टू बेहत महत पून है दरसल चंद्रमा पर बड़ी मात्रा में पाय जाने वाले हीलियम 3 की खोच कर भारत इस समस्या से भी निजात पा सकता है अगर भारतिय वैज्ञानिक हीलियम 3 की खोच कर लेते हैं तो इस से 500 साल तक उर्जा की जरूरतों को पूरा किया जा सकता है नासा के मुताबिक चंद्रमा पर 10 लाख मेट्रिक टन हीलियम 3 मौजूद है यूँ तो भारत ने अंत्रिक्ष के शेत्र में कई बड़े कीर्थिमान रचे ही लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि चंद्रयान 2 भारत के लिए एक बड़ा माइल स्टोन है क्योंकि भारत के अलावा सिर्फ तीन देश अमेरिका, रूस और चीन नहीं अब तक चांद की सतह पर सॉफ्ट प्लानिंग की है लहाजा मिशन चंद्रयान 2 भारत के लिए हर तरह से खास और एतिहासिक है ब्योर रपोर्ट आरनाइम टीवी